Good evening to all. Welcome to all my students in Chanakya Pratiyogita Academy Moradabad. I am teacher of English in this institute. तो सबसे पहले बच्चों हम कुछ स्टार्ट करते हैं इंग्लिश से रिलेटेड, और ऐसा पोर्शन जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है एरर। तो एरर में हम लेते हैं, पहली एरर है जो पूछी गई है SSC CHSL 2021 में जो पूछे गए हैं सभी हम एरर लेंगे, एक एक करके हम सीखेंगे, सारे हम कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करेंगे। जैसे पहला सेंटेंस है, each member of the team receive a memorabilia after the match over. तो बच्चों ध्यान देना है कि इसमें किस पोर्शन में मिस्टेक है। Each member of the team receive, तो यहाँ पे क्या होगा बच्चों, रिसीव्स होगा। क्या होगा, रिसीव्स। अब ऐसा क्यों होगा हमें ये जानना है। जब भी इस प्रकार का सेंटेंस आ गए यूज हो, जैसे each of, each of, either of, neither of, somebody of, somebody of, someone of, everyone of, everyone of, इनके बाद जब भी नाउन यूज होगा या कोई भी प्रोनाउन यूज होगा तो कैसा होगा, वो प्लूरल होगा। नाउन और प्रोनाउन कैसा होगा, प्लूरल। और इनके बाद जो वर्ब यूज होगी, वर्ब वो सिंगुलर आएगी। वर्ब कैसी यूज होगी, सिंगुलर यूज होगी। तो जैसे यहाँ पे क्या है, each member of the teams, तो यहाँ पे वर्ब कैसी यूज होगी, रिसीव्स। तो वर्ब यहाँ क्या होगा बच्चों, रिसीव्स। अब इसी कॉन्सेप्ट पर अगर आगे क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे अगर ईच ऑफ आए, यही सेंटेंस जैसे बच्चों ईच ऑफ, अगर कहीं भी ईच ऑफ या ईदर ऑफ या neither of, neither of, somebody of, somebody of, someone of, someone of, noun और प्रोनाउन कैसा यूज होगा, प्लूरल।
प्लूरल। वर्ब कैसे यूज हो गए यहाँ पे? Singular, verb singular. बच्चों एक केस और पूछा गया एसएससी ने यहाँ पे कि जो इनके बाद जो पजेसिव केस आता है, जो पजेसिव केस आता है, पजेसिव केस, वो पजेसिव केस क्या यूज होगा? His use होगा, हिज, जब तक कोई जेंडर डिफाइन नहीं हो। जैसे either, either of the students, either of the students have gone to their home, to their home. तो यहाँ पे देखना है ईदर ऑफ है, क्या है? Either of, either of, neither of, somebody of, someone, कुछ भी हो सकता है। तो नाउन कैसा यूज हुआ है? प्लूरल। तो यहाँ पे वर्ब कैसा यूज होगा? सिंगुलर। और इसी केस में जो यहाँ पे पजेसिव केस आएगा, जो पजेसिव एडजेक्टिव होगा, वो वहाँ पे क्या होगा? His use होगा, जब तक कि जेंडर डिफाइन नहीं हो। अगर यहाँ पे गर्ल्स हो या सिस्टर्स तो आप हर लगा सकते हैं, जब तक जेंडर डिफाइन नहीं होगा तो प्रायोरिटी हम किसे देते हैं? प्रायोरिटी हम हिज को ही देते हैं। तो यहाँ पे क्या यूज होगा? हिज होगा। तो दो कॉन्सेप्ट यहाँ पूछे गए हैं एसएससी में अब तक इस प्रकार के सेंटेंस ने। ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का क्वेश्चन है। आगे देखते हैं बच्चों, देखिए ये सेंटेंस है। Even though we are quite different from each other in our food preference, we both love South Indian delicious. तो बच्चों ध्यान देना, जब भी सब्जेक्ट प्लूरल होगा, जब भी सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो उसके साथ वर्ब भी हम प्लूरल ही यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा? लव होगा। Plural subject, plural subject, plural subject जैसे I, we, they, you, they, you, इन सभी के साथ जो हम वर्ब यूज करते हैं वो कैसा आता है? प्लूरल, प्लूरल। जब वर्ब में एस और एस लगता है तो वर्ब बन जाती है सिंगुलर, और जब नाउन में एस और एस लगता है तो नाउन बन जाता है प्लूरल। तो यहाँ पे क्या है, हमें सब्जेक्ट कैसा है? प्लूरल है, तो वर्ब भी हमें प्लूरल लेनी पड़ेगी। यहाँ पे होगा लव। अब इस सेंटेंस को देखते हैं बच्चों। Rahul sings very sweet when he is in a good mood.
तो बच्चों यहाँ देखना है कि किस पोर्शन में मिस्टेक है। तो यहाँ पे क्या होगा, राहुल सिंग्स मतलब गाता है, तो गाने की बात चल रही है, तो यहाँ पे क्या है, एक्शन हो रहा है। और जब भी एक्शन होता है किसी भी सेंटेंस में तब उसके बाद हम क्या लगाते हैं, एडवर्ब। तो यहाँ पे क्या होगा, स्वीटली। तो इस कॉन्सेप्ट को देख लेते हैं कि सब्जेक्ट के बाद जो वर्ब यूज होता है इसके बाद आपका एडजेक्टिव भी यूज हो सकता है और एडवर्ब भी यूज हो सकता है। अगर वर्ब में एक एक्शन होता है, अगर एक्शन वर्ब है तब इसके साथ हम एडवर्ब लगाएंगे, और वर्ब के साथ अगर ये वर्ब कैसा है, स्टेटिव है, स्टेटिव मतलब कोई एक्शन ना हो, तब उसके साथ हम एडजेक्टिव लगाते हैं। तो जब किसी भी सेंटेंस में वर्ब क्या हो, एक्शन करेगी, तो उसके साथ हम एडवर्ब लगाएंगे। तो गाने का काम होगा, तो यहाँ गाना क्या है, एक्शन होगा, तो यहाँ पे क्या होगा, स्वीटली। यहाँ पे क्या होगा, स्वीटली, स्वीटली। और देखिए इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं, जैसे he looks, he looks happy, he looks happy, वो कैसा दिखता है, हैप्पी दिखता है। तो यहाँ पे कोई एक्शन ही नहीं है, नो एक्शन। अगर कोई एक्शन नहीं है तो हम क्या यूज करेंगे, adjective. He looks happy, sentence right है। अगर सेंटेंस होगा he looked, he looked at me happy, उसने मेरी तरफ देखा हैप्पी। अब यहाँ पे लुक्ड एट तो एक्शन होगा ना, और वो देखेगा मेरी तरफ तो एक्शन होगा, तो यहाँ पे क्या यूज करेंगे बेटा हम, हैप्पीली। हम इसको एडवर्ब बनाएंगे, क्या बनाएंगे, एडवर्ब। तो क्या कॉन्सेप्ट है, सब्जेक्ट के बाद जब भी हमारा एक्शन वर्ब होगा तब उसके साथ हम यूज करेंगे एडवर्ब, और जब भी स्टेटिव वर्ब होगा तब उसके बाद हम यूज करेंगे एडजेक्टिव। नेक्स्ट, अब इस सेंटेंस को देखिए, She had resigned from the post before he apologized. अब ध्यान रखना बच्चों, बिफोर और बाय the time. SSC का ये जो टॉपिक है ना बहुत ज़्यादा फेवरेट है, बिफोर और बाय the time. इसको हम दो बार लिख दें, दो कॉन्सेप्ट इसमें यूज होते हैं, बिफोर और बाय the time. तो सबसे पहले तो हम टेंस चेक करते हैं कि अगर दोनों से पहले पास्ट है तब बाद में भी पास्ट होगा, और यदि पहले फ्यूचर है तब बाद में प्रेजेंट होगा।
तो क्या कॉन्सेप्ट सीखा है? बिफोर या बाय द टाइम से पहले पास्ट है तो बाद में पास्ट होगा, और यदि पहले फ्यूचर है तो बाद में प्रेजेंट होगा। तो ध्यान रखना बिफोर और बाय द टाइम से पहले पास्ट का परफेक्ट, पास्ट का परफेक्ट और बाद में पास्ट का इंडेफिनिट, पास्ट का इंडेफिनिट। या कह सकते हैं बिफोर या बाय द टाइम से पहले स्ट्रक्चर जो सेंटेंस की क्या होगी, subject had plus third form, तब इनके बाद सेंटेंस की स्ट्रक्चर होगी subject plus second form, subject plus second form. इसी प्रकार से यहाँ पे बिफोर या बाय द टाइम से पहले यदि आपका फ्यूचर का परफेक्ट है, फ्यूचर का परफेक्ट है तो बाद में क्या होगा, प्रेजेंट का इंडेफिनिट, प्रेजेंट का इंडेफिनिट। फ्यूचर परफेक्ट की स्ट्रक्चर क्या होगी, subject plus will have, subject plus will have और shall have plus third form, future perfect. तो बाद में क्या होगा, प्रेजेंट का indefinite means subject plus first form और सब्जेक्ट प्लस फर्स्ट फॉर्म में एस और ई एस, एस और ई एस, वो डिपेंड करता है सब्जेक्ट क्या है। सब्जेक्ट सिंगुलर है तो एस और ई एस लाएंगे, सब्जेक्ट प्लूरल है तो फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे। तो यहाँ पे क्या है देखिए, बिफोर यूज हुआ है, बिफोर से पहले पास्ट है, बाद में पास्ट है, पहली कंडीशन सही है, लेकिन क्या चेक करेंगे, बिफोर के बाद सब्जेक्ट हेड क्या होना चाहिए, थर्ड फॉर्म होना चाहिए यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या यूज होगा, रिजाइन, रिजाइन, यहाँ पे थर्ड फॉर्म यूज होगा, थर्ड फॉर्म। तो बिफोर से पहले हैड थर्ड फॉर्म, बाद में सब्जेक्ट के साथ सेकेंड फॉर्म। और देखिए क्लियर करते हैं इस कॉन्सेप्ट को। जैसे मैंने सेंटेंस लिखा, all the students, all the students had left their chairs before the teacher, before the teacher left the class, left the class. तो यहाँ चेक करेंगे बिफोर वर्ड आया है, तो बिफोर से पहले देखिए क्या है, हैड के साथ थर्ड फॉर्म है, यस। बिफोर के बाद सब्जेक्ट के साथ सेकंड फॉर्म है, यस। तो सेंटेंस क्या है आपका, राइट है। सेंटेंस क्या है आपका, राइट है। यदि सेंटेंस फ्यूचर लेते हैं, जैसे और I will have, I will have completed, I will have completed my homework, I will have completed my homework, homework before you call me, before you call me. तो बिफोर से पहले देखिए क्या है, फ्यूचर का परफेक्ट है और बिफोर के साथ क्या है, प्रेजेंट का इंडेफिनिट है। तो ये केस काफी बार पूछा गया है कि बिफोर और बाय द टाइम के साथ कि पहले पास्ट का परफेक्ट है तो बाद में पास्ट का इंडेफिनिट, और पहले फ्यूचर का परफेक्ट है तो बाद में प्रेजेंट का इंडेफिनिट। अब बच्चों कैसे ये याद रहेगा, ध्यान देना है। यहां मैंने लिखा है, जैसे ये मैंने लिखा है परफेक्ट बीबी, परफेक्ट बीबी, अब तो याद हो जाएगा ना, परफेक्ट बीबी, परफेक्ट बीबी। एक बी का मतलब क्या है, बिफोर है, और एक बी का मतलब बाय द टाइम है, बाय द टाइम है। तो ध्यान देना है बिफोर है या बाय द टाइम है, दोनों से पहले क्या है, परफेक्ट है, तो बाद में क्या होगा, इंडेफिनिट। बाद में क्या होगा, इंडेफिनिट। वो परफेक्ट किसका हो सकता है, वो परफेक्ट पास्ट का भी हो सकता है, वो परफेक्ट फ्यूचर का भी हो सकता है। इसी प्रकार से जो इंडेफिनिट है ये पास्ट का भी हो सकता है और ये प्रेजेंट का भी हो सकता है। अब ध्यान देना है, पास्ट के साथ चलता है पास्ट, पास्ट के साथ चलता है पास्ट, और फ्यूचर के साथ चलता है प्रेजेंट। तो ये कॉन्सेप्ट हमने क्लियर कर लिया है। तो यहाँ पे क्या होगा, हैड रिजाइन। तो एक ही सेंटेंस है, लेकिन इस सेंटेंस से हमने बहुत कुछ सीखा है। अब इस सेंटेंस चेक करते हैं। After a long and fun filled day the children slept themselves peacefully. अब यहाँ पे देम सेल्फ क्या है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है। तो हमें देखना है कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहाँ पे यूज होता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हम कहाँ पे लगाते हैं। तो बच्चों ध्यान देना है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब, इसके बाद हम क्या लगाते हैं, reflexive pronoun, reflexive pronoun, reflexive pronoun. ये कब यूज होता है, जब किसी भी सेंटेंस में जो भी ऑब्जेक्ट होता है वही सब्जेक्ट बन जाए। जब किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सेम हो जाएं तो वहां पे हम क्या लगाते हैं, रिफ्लेक्सिव लगाते हैं। वहां पे हम क्या लगाते हैं, रिफ्लेक्सिव लगाते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, he introduce, he introduce him to the manager, to the manager, to the manager. तो ध्यान देना जो ही है वो ही हिम है, तो यहाँ पे हिम यूज नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, हिमसेल्फ, हिमसेल्फ, हिमसेल्फ। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कब यूज करते हैं, जब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सेम हो जाते हैं। और देखते हैं कि रिफ्लेक्सिव कहाँ पे आता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब। अब ध्यान देना वर्ब के बाद या तो ऑब्जेक्ट होगा, अगर ऑब्जेक्ट नहीं होगा तो हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाएंगे, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज करेंगे, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज करेंगे। तो वर्ब कैसी होगी, ये वर्ब होगी ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव। और ट्रांजिटिव वर्ब के बाद या तो ऑब्जेक्ट आ सकता है या रिफ्लेक्सिव आएगा। अब ध्यान देना है, अगर ऑब्जेक्ट होगा तो रिफ्लेक्सिव नहीं आएगा, अगर ऑब्जेक्ट नहीं होगा तो हम रिफ्लेक्सिव बनाएंगे। जैसे I, I enjoyed the party, I enjoyed the party, ये बच्चों क्या है, सब्जेक्ट, एंजॉय क्या हुआ, वर्ब, और क्या एंजॉय किया, पार्टी को एंजॉय किया, तो ये क्या है, ऑब्जेक्ट, क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट है, मतलब ट्रांजिटिव वर्ब है, उसका ऑब्जेक्ट गिवन है, तो यहाँ पे रिफ्लेक्सिव की कोई नीड नहीं है, यहाँ रिफ्लेक्सिव हम यूज नहीं करेंगे। लेकिन बच्चों अगर हम रिफ्लेक्सिव लगाएं तो कहाँ पे लगाएंगे, एंजॉय के साथ। आगे देखते हैं, I enjoy, I enjoy during the party, during the party. अब आप कहोगे यहाँ भी ऑब्जेक्ट है, तो बच्चों ध्यान देना ये ड्यूरिंग क्या है, एक प्रीपोजिशन है। क्या है ये, एक प्रीपोजिशन है। और ये जो ऑब्जेक्ट है ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है ऑफ किसका, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। यहाँ पे एंजॉय का तो ऑब्जेक्ट है ही नहीं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसका ऑब्जेक्ट बना के लिखना पड़ेगा। किसको बनाएंगे हम, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को। तो यहाँ पे होगा I enjoyed myself, I enjoyed myself during the party, during the party. तो बच्चों ध्यान देना है जो आपका रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है वो किसके बाद आएगा, जो आपका या तो ऑब्जेक्ट होगा, और ऑब्जेक्ट नहीं होगा तो हम क्या लगाएंगे, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाएंगे। तो सब्जेक्ट के बाद जब भी इंट्रांजिटिव वर्ब होगी, जब भी इंट्रांजिटिव वर्ब होगी तब इसके बाद हम रिफ्लेक्सिव यूज नहीं करेंगे, रिफ्लेक्सिव यूज नहीं करेंगे। तो रोना धोना ये क्या है, एक इंट्रांजिटिव वर्ब है। स्लेप्ट क्या है, इंट्रांजिटिव वर्ब है। तो यहाँ पे हम, यहाँ पे हम देमसेल्फ को यूज नहीं करेंगे। तो देखो हमने केवल क्या एक ही सेंटेंस से काफी कुछ सीखने का प्रयास किया है।
अब ये सेंटेंस लेते हैं, the river flowed beside the hillock in our village. अब बच्चों ध्यान देना है, दो वर्ड होते हैं, एक तो होता है बिसाइड्स, एक होता है बिसाइड। ये दोनों ही प्रीपोजिशन है। बिसाइड का मतलब होता है के पास या के किनारे, और बिसाइड्स का मतलब होता है के अलावा, के अतिरिक्त, के अतिरिक्त, के अतिरिक्त। तो यहाँ पे के गांव के पास की बात चल रही है, तो यहाँ पे क्या है, बिसाइड्स यूज नहीं होगा, यहाँ पे होगा बिसाइड। क्या होगा, बिसाइड। जैसे the girl came and sat beside her mother, लड़की आई और मम्मी के पास आके बैठ गई। तो यहाँ पे क्या यूज करेंगे, बिसाइड। तो बिसाइड्स कहाँ पे यूज होगा, जैसे besides coward he is fickle minded too, कि कायर होने के अलावा वो क्या है, फिकल माइंडेड भी है, फिक मतलब वो चंचल मन भी है। तो यहाँ पे क्या हुआ, बिसाइड्स कवर्ड। तो यहाँ का सेंटेंस ये राइट हुआ। तो यहाँ पे क्या लगाएंगे बच्चों, नजदीक के पास के लिए हम बिसाइड यूज करेंगे, दोनों प्रीपोजिशन है। अब इस सेंटेंस को देखते हैं। He has been excused by the teacher by the time of a formal complaint for bullying was made. अब देखना बच्चों यहाँ पे क्या है, he has been excused, उसे माफ कर दिया गया है टीचर के द्वारा बाय टाइम फॉर्मल कंप्लेंट, जो भी मतलब शिकायत हुई थी, जो उसने गलती या मिस्टेक की थी। तो यहाँ पे सेंटेंस किस में चल रहा है, पास्ट में चल रहा है। अगर ये सेंटेंस पास्ट में है तो ये सेंटेंस हमें ये भी आपको क्या करना पड़ेगा, पास्ट में करना पड़ेगा। यहाँ पे करेंगे हम had been, he had been excused by the teacher. Simple sentence तक आप ये। नेक्स्ट ये सेंटेंस देखते हैं, there is a many ways. तो बच्चों देयर के बाद नाउन सिंगुलर आएगा प्लूरल आएगा, ये देखना होता है। तो यहाँ पे मैनी वेज है, नाउन के बाद मतलब देयर के बाद अगर ये प्लूरल नाउन आता है तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, are. There is, there is a boy standing, standing there. तो अगर नाउन सिंगुलर तो हम ये यूज करते हैं और ये प्लूरल है तो हम क्या यूज करेंगे, आर। तो यहाँ पे क्या होगा, देयर आर मेनी वेज, क्योंकि ये क्या है, प्लूरल है, प्लूरल है। तो there decide नहीं करता है, उसके बाद जो नाउन आता है वो डिसाइड करता है कि वर्ब सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा। आई गोज टू स्कूल, तो ये बिल्कुल सब्जेक्ट अगर प्लूरल होता है तो हम वर्ब भी कैसे लगाते हैं, प्लूरल लगाते हैं। Plural subject I, we, they, you, we, ठीक है। ये सब्जेक्ट क्या है, सभी प्लूरल हैं, इनके साथ वर्ब भी हम कैसा यूज करते हैं, प्लूरल। वर्ब भी कैसा यूज करेंगे, प्लूरल। आई गो। अब यहाँ पे देखिए Fatima and Sana has both taken the vaccine. अब आपको पता है कि दोनों एंड से अगर नाउन जुड़ा है तो प्लूरल हो गया, तो यहाँ पे ये तो मिस्टेक है। अब देखना है कि कौन सा सेंटेंस राइट होगा। तो फातिमा एंड सना हैज, ये मिस्टेक हो गया है, और ये दोनों क्या है, एक्टिव सब्जेक्ट हैं, ये एक्टिव सब्जेक्ट हैं दोनों। अगर एक्टिव सब्जेक्ट है तो इज आर एम के साथ थर्ड फॉर्म भी नहीं आएगा, तो और ये वाला भी रॉन्ग हुआ, और वर के साथ ये रॉन्ग हुआ, तो क्या हुआ, एक्टिव सेंटेंस रहेगा, ये एक्टिव सेंटेंस रहेगा क्योंकि दोनों एक्टिव हैं, ये पैसिव में नहीं जाएगा सेंटेंस। तो क्या होगा, Fatima and Sana have both taken the vaccine, ये सेंटेंस आपका राइट होगा। ये देखिए, I am not sure if the red car in the parking is your. तो बच्चों ध्यान देना है, एक तो होता है possessive adjective, possessive adjective, possessive adjective जिसे my, your, our, her, his, their, ये क्या होते हैं, पजेसिव एडजेक्टिव होते हैं। और पजेसिव एडजेक्टिव ये नाउन जरूर लेते हैं, इनके बाद नाउन कंपलसरी आता है, इनके बाद नाउन कंपलसरी आता है। एक होते हैं आपके possessive pronoun, possessive pronoun, possessive pronoun जिसे mine, mine, yours, yours, ours, hers, theirs.
ये क्या होते हैं? पजेसिव प्रोनाउन होते हैं। तो ये क्या होता है, इनके बाद कभी नाउन नहीं आता है, इनके बाद कभी नाउन यूज नहीं होता है, इनके अंदर ही छुपा होता है, इनके बाद नाउन नहीं आता है। तो यहाँ पे ये योर के बाद कोई नाउन होना चाहिए, तो ऐसा नहीं है, तो इसको क्या बनाना पड़ेगा? पजेसिव प्रोनाउन बनाना पड़ेगा। ये होगा योर्स, क्या होगा? योर्स। और देखना जो पजेसिव प्रोनाउन होता है, जो पजेसिव प्रोनाउन होता है ये आपका सब्जेक्ट भी बन सकता है, ये आपका ऑब्जेक्ट भी बन सकता है, सब्जेक्ट भी बन सकता है, ऑब्जेक्ट भी बन सकता है। जैसे yours is a new car, yours is a new car, तो ये सब्जेक्ट भी बन सकता है, ये सब्जेक्ट भी बन सकता है, ऑब्जेक्ट भी बन सकता है। जैसे this car, this car is yours, this car is yours, this car is yours. तो जो पजेसिव प्रोनाउन होता है ये आपका सब्जेक्ट भी बन जाता है और ये ऑब्जेक्ट भी बन जाता है। लेकिन जो पजेसिव एडजेक्टिव होता है, जो पजेसिव एडजेक्टिव होता है ये ना तो सब्जेक्ट बन सकता और ना ही ये ऑब्जेक्ट बन सकता। आप ये नहीं कह सकते your is a new car, ये सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। या this is, this car is your, ये सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। तो ध्यान रखना जो पजेसिव एडजेक्टिव है ना तो कभी ये सब्जेक्ट बनेगा ना ही कभी ऑब्जेक्ट बनेगा, लेकिन जो पजेसिव प्रोनाउन होता है ये सब्जेक्ट भी बन सकता है और ये ऑब्जेक्ट भी बन सकता है। इस सेंटेंस देखते हैं, my boss keeps telling me all the time that money does not grows. अब बच्चों ध्यान देना, ये ऐसा होता है ना, हम कई बार पढ़ते हैं लेकिन छोटी-छोटी बातों का हम ध्यान नहीं रखते हैं, तो ध्यान देना है। जब भी do not दिखाई दे, does not, did not, will not या शैल not, shall not, इन सभी के साथ हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, इन सभी के साथ हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। और किसी भी मॉडल के साथ, कोई भी मॉडल है, will, shall, can या वुड, will हो या वुड हो, शैल हो या शुड हो, कैन हो या कुड हो, जितने भी मॉडल हैं सभी फर्स्ट फॉर्म लेते हैं। सभी क्या लेते हैं? फर्स्ट फॉर्म लेते हैं। मे या माइट, मे या माइट, सभी क्या लेते हैं? फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लेते हैं। और do not, does not, did not, will not, shall not, इनके साथ भी सभी के साथ क्या आता है? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, डज not है, डज not, तो डज not के साथ हम क्या लेंगे? वर्ब हम फर्स्ट फॉर्म लेंगे, तो क्या होगा? ग्रो। क्या होगा यहाँ पे? ग्रो हो यूज होगा।
The birds flew fastly. अब देखिए कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है ये इस प्रकार का सेंटेंस, तो ध्यान देना है जो फास्ट है, फास्ट ये दोनों तरह से बिहेव करता है। जो फास्ट है, फास्ट ये एडजेक्टिव भी होता है और ये एडवर्ब की तरह बिहेव भी करता है। ये एडजेक्टिव भी होता है और ये आपका एडवर्ब भी होता है। He is a fast, he is a fast runner, he is a fast runner, he is a fast runner. अगर ये नाउन से पहले यूज होगा, क्योंकि रनर क्या है, नाउन है, तो नाउन से पहले फास्ट क्या होगा, ये एडजेक्टिव बन जाएगा। और he runs fast, he runs fast, यहाँ उसकी विशेषता नहीं बताई जा रही उसके दौड़ने की, तो वर्ब के बाद जब भी यूज होगा तो ये क्या होगा, एडवर्ब, एडवर्ब। तो ध्यान रखना है नाउन से पहले, नाउन से पहले फास्ट क्या काम करेगा, एडजेक्टिव का। वर्ब के बाद फास्ट किस तरह बिहेव करेगा, एडवर्ब की तरह। किसकी तरह, एडवर्ब की तरह। फास्टली कोई वर्ड नहीं होता है, फास्टली कोई वर्ड नहीं होता है, तो यहाँ पे क्या होगा, फास्ट, क्या होगा, फास्ट, एडवर्ब की तरह काम करेगा। Next, Ronaldo is a famous player of the football. तो यहाँ पे देखना है किसमें एरर होगा बच्चों। तो फुटबॉल ये क्या है, स्पोर्ट्स है, तो आर्टिकल किसी भी गेम से पहले हम नहीं लगाते हैं, चाहे तो फुटबॉल हो, क्रिकेट हो, हॉकी हो, किसी से पहले भी हम कोई आर्टिकल यूज नहीं करेंगे, कोई आर्टिकल यूज नहीं करेंगे, तो the article नहीं लगाएँगे। और कहाँ नहीं लगाएँगे, देखो काफी बार पूछा गया है, before modes of travel, modes of travel, हम यात्रा करते हैं ना, जैसे बाय the bus, तो द नहीं लगाएँगे, केवल बाई बस होगा। इसी प्रकार से बाई कार। और फुट के लिए क्या लगाते हैं हम, ऑन फुट, ऑन फुट, ठीक है। अगर किसी जानवर की हम सवारी करते हैं ऑन कैमल, तो वहाँ पे हम, क्योंकि ये यात्रा के लिए नहीं बने होते फिर भी हम यूज करते हैं, तो ऑन कैमल ऑन फुट। लेकिन मोड्स ऑफ ट्रेवल में बाई कार, बाई सी, समुद्र के रास्ते, एयर के रास्ते, बाई एयर, कोई हम आर्टिकल यूज नहीं करते हैं। तो बाई के साथ किसी भी मोड्स ऑफ ट्रेवल में हम कोई यूज आर्टिकल नहीं करेंगे, और किसी भी गेम्स के साथ, किसी भी स्पोर्ट्स के साथ हम कोई आर्टिकल यूज नहीं करेंगे। और जितने भी प्रोफेशन होते हैं, प्रोफेशंस या हॉबीज, उनके साथ भी हम कोई आर्टिकल नहीं लगाते, कोई आर्टिकल यूज नहीं करेंगे। जैसे ये नहीं कह सकते हम the swimming is my hobby, the swimming is my hobby, तो यहाँ पे बच्चों हम the use नहीं करेंगे। तो किसी भी प्रोफेशन से पहले, किसी भी हॉबी से पहले को हम कोई आर्टिकल यूज नहीं करते हैं, किसी भी गेम से पहले कोई आर्टिकल यूज नहीं करते हैं, मोड्स ऑफ ट्रेवल के साथ हम कोई आर्टिकल यूज नहीं करते हैं। और ध्यान देना, किसी भी हम जो मील्स होते हैं, before meals, before meals no article is use, no article is use. जैसे ब्रेकफास्ट, ये नहीं कह सकते हम ए ब्रेकफास्ट, या ये नहीं कह सकते हम the breakfast, the breakfast, the breakfast हम यूज नहीं करेंगे, ना ए ना दो। लेकिन ध्यान देना, बट अगर एडजेक्टिव इनके साथ आ जाए, अगर इनके साथ कोई एडजेक्टिव आ जाता है, जैसे a good breakfast, a good breakfast, a good breakfast, तब हम आर्टिकल यूज कर सकते हैं ए गुड ब्रेकफास्ट। अदरवाइज जितने भी मील्स हैं, लंच है, डिनर है, ब्रेकफास्ट है, इनके साथ कोई आर्टिकल नहीं लगाएँगे। लेकिन जब इनके साथ कोई भी एडजेक्टिव आ जाए, a good dinner, a good breakfast, a good lunch, तब आर्टिकल आ सकता है, तब आर्टिकल आ सकता है। Elena is travelling since yesterday, तो बहुत फेमस है ये सेंटेंस इस प्रकार का, जो एसएससी बार बार पूछता है। तो ध्यान देना बच्चों, जब किसी भी सेंटेंस में दिखाई दे आपको since, for, how long, how long, इस प्रकार सेंटेंस, सिंस, फॉर या how long, इस प्रकार के सेंटेंस जो बनते हैं वो किसमें बनते हैं, या तो बनेंगे परफेक्ट में या बनेंगे परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में। जब भी सिंस दिखाई दे, फॉर दिखाई दे, ऑल के बाद टाइम आ जाए, all plus time, all plus time, या throughout plus time, throughout plus time, अगर इनके साथ सेंटेंस कुछ भी आता है, या the whole plus time, the whole plus time, since, for, how long, all plus time, जैसा all the day, all the night, throughout the day, throughout night, the whole night. तो इस प्रकार जो सेंटेंस हैं वो किसमें बनेंगे, या तो बनेंगे परफेक्ट में या बनेंगे परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में। तो यहाँ पे क्या यूज हुआ है, सिंस यूज हुआ है। अब देखिए और क्या लगाएँगे, परफेक्ट बनाएँगे, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस बनाएँगे, इस पे भी एक लॉजिक है, देखते हैं इसको, ध्यान देना। अगर इन वर्ड से पहले सिंस या फॉर या all plus time, all plus time, all plus time, जैसे ऑल द टाइम, तब इनके साथ ध्यान देना, अगर इनसे पहले इज, आर और एम प्लस I N G नजर आता है तो ये किसमें चेंज हो जाते हैं, ये चेंज हो जाते हैं हैज बीन में, हैज बीन में और हैव बीन में, हैव बीन में अकॉर्डिंग टू सेंटेंस। मतलब अगर सिंगुलर है तो हैज बीन, अगर प्लूरल तो हैव बीन में। जैसे ये सेंटेंस है आपका, सिंस के साथ क्या है, टाइम दिया हुआ है, तो यहाँ पे इज है और I N G है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे has been, has been, has been. जिस एक सेंटेंस लेते हैं, the dog is barking, the dog is barking all the night या the whole night, all the night, the whole night, barking the whole night, कुत्ता पूरी रात भौंकता रहा। तो यहाँ देखिए सिंस फोर नहीं है लेकिन क्या है, ऑल द टाइम, तो यहाँ पे इज किसमें चेंज हो जाएगा, हैज बीन में। किसमें चेंज हो जाएगा, हैज बीन में। और देखिए सेंटेंस जैसे how long is she working here, here, how long is she working है, तो यहाँ पे देखिए how long है तो I is I N G है, तो ये भी क्या चेंज हो जाएगा, हैज बीन में। ये सेंटेंस क्या है अभी रॉन्ग होगा सेंटेंस, तो राइट सेंटेंस होगा how long has she been, has she been, has she been working here, working here, working here. तो ध्यान देना है, अगर सिंस या फॉर मतलब कोई भी एक्सप्रे-, इस प्रकार का एक्सप्रेस टाइम अगर आता है इनके साथ, तो हम क्या यूज करते हैं, इज आर एम के साथ हम I N G, has been और हैव बीन लगा देते हैं, और अगर वॉज वर है तो हम हैड बीन कर देते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, whenever he is on a holiday he travels by the foot. अभी जिक्र किया था ना, अभी जिक्र किया था कि फुट, इसके साथ हम बाय नहीं लगाते हैं, क्या लगाते हैं, ऑन फुट, ठीक है, ऑन हॉर्स, हम घा-, घोड़े से कहीं जा रहे हैं, ऑन कैमल, ऊँट की सवारी कर रहे हैं, तब हम क्या लगाते हैं वहाँ पे, ऑन लगाते हैं। मोड्स ऑफ ट्रेवल में by, by car, by bus, ठीक, इनके साथ आर्टिकल नहीं लगाते हैं कोई भी। लेकिन बच्चों ध्यान देना, <clears throat> अगर अगर इनके साथ बाई नहीं है, जैसे he goes to college, he goes to college in a car, अगर इनके साथ बाई नहीं है तब इनके साथ क्या यूज करेंगे हम? आर्टिकल लगाएंगे। ठीक है, कैसे? जैसे in a car, in a jeep, in a taxi, in a taxi, इनके साथ हम क्या आर्टिकल लगाएंगे, आर्टिकल लगाएंगे। अगर बाई आ जाएगा तब इनके साथ आर्टिकल यूज हम नहीं करेंगे। अब देखो कार, जीप, टैक्सी के साथ हम क्या यूज करते हैं? इन यूज करते हैं। लेकिन अगर आज बस, ट्रेन, एरोप्लेन, एरोप्लेन, या तो हम बाई लगाएंगे, by bus, by train, by aeroplane. अगर इनके साथ बाई नहीं यूज करेंगे तो हम ऑन यूज करते हैं, तब ऑन के साथ हम आर्टिकल लेंगे। On a bus, on a bus, on a train, on a aeroplane. अब ऐसा हम क्यों करते हैं? इसके पीछे लॉजिक होता है। जिसमें चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ लगी होती है ना, जैसे हम ट्रेन में चढ़ते हैं, बस में, एरोप्लेन में सीढ़ियाँ लगी होती हैं, तो वहाँ पे हम ऑन यूज करते हैं। लेकिन कार, जीप, टैक्सी में डायरेक्ट बैठ जाते हैं, तो वहाँ पे हम इनका यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? इनका यूज करते हैं। तो ध्यान रखना है, अगर बाई है तो बाई के साथ हम कोई आर्टिकल नहीं लगाएंगे, अगर इन है या ऑन है तब उसके साथ आर्टिकल हम ए और एन लेंगे। ये सेंटेंस देखते हैं, the thief entered the house in the middle of the night quiet. अब ध्यान देना है, इसमें देखना है कि इस पोर्शन में मिस्टेक है। तो मैंने जिक्र किया था the thief entered the house, entered किया उसने हाउस में, तो एक्शन किया। अगर एक्शन किया तो क्वाइट क्या है? एक एडजेक्टिव है। क्वाइट क्या है? एक एडजेक्टिव है। हमें क्या चाहिए? एडवर्ब, क्योंकि बताया था ना अभी आपको कि सब्जेक्ट के बाद जो वर्ब है अगर एक्शन करेगी, अगर एक्शन होगा तो वहां पे हम क्या यूज करेंगे? एडवर्ब। तो यहां पे क्या जाएगा? क्वाइटली, शांति के साथ। क्या यूज होगा? क्वाइटली, क्वाइटली, क्योंकि एक्शन हो रहा है। ये सेंटेंस देखते हैं, he is such an untruthful man that no one will believing him. अब देखिए क्या है मॉडल बच्चों, मॉडल। अभी जिक्र किया था आपको कि जब भी मॉडल वर्ब आए, will, shall, should, would, can, could, ये सभी क्या लेते हैं? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लेते हैं। ये सभी क्या लेते हैं? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लेते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा? बिलीव होगा, बिलीव। क्या होगा? Believe, believe. और वैसे भी आप जानते हैं जो बिलीव होता है ना, जैसे वर्ड है बिलीव, नो, रिमेंबर, remember, consider, consider, resemble, resemble, belong, belong. ये क्या है, स्टेटिव वर्ब की तरह यूज होते हैं। इनमें हम कभी भी आईएनजी नहीं लगाते हैं, इनमें आईएनजी हम नहीं लगाते क्योंकि एक्शन नहीं होता है। नेक्स्ट सेंटेंस है, the notice that the office posted over the wall is very appropriate. अब बच्चों ध्यान देखना है कि किस पोर्शन में मिस्टेक है, तो वर्ड यूज हुआ है ओवर। अब देख लेते हैं ओवर कहाँ पे यूज होता है। ओवर, ओवर कब यूज होता है, अगर कोई ऑब्जेक्ट है ए और ये क्या है, एक वर्टिकल पोजीशन है, वर्टिकल पोजीशन है और ये टच भी नहीं है, ये अनटचेबल है। क्या है ये, not touch, ये सरफेस को टच नहीं करता है। कोई चीज है जो ऊपर है और टच नहीं है और लेकिन वर्टिकल पोजीशन है, तो वहां पे क्या यूज करते हैं, ओवर। हम इसको बोल सकते हैं A is over B, A is over B. लेकिन बच्चों जब ध्यान देना, अगर कोई सरफेस है और कोई ऑब्जेक्ट ऐसा उस पर रखा हुआ है कि उसने टच किए हुए हैं, उसने टच किए हुए, तब उसके साथ हम क्या लगाते हैं, ऑन लगाते हैं। और यहाँ पे पोस्ट की बात चली, पोस्टेड मतलब वॉल पे कोई क्या है, पोस्ट हम पोस्टेड करें किसी वॉलपेपर को, तो वहां पे क्या होगा, ऑन होगा। क्या होगा, ऑन होगा। अब ध्यान देना इस केस में बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं कि ओवर और एबव कब आएगा। तो ध्यान देना अगर इंक्लाइंड पोजीशन है, जैसे ए और बी है, यहाँ भी क्या है, ए ऊपर है ना बी के, लेकिन पोजीशन कैसी है, इंक्लाइंड है, तिरछी है, तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, एबव। यहाँ पे क्या यूज करेंगे, ए एबव, एबव। जैसे A is above, A is above B, यहाँ पे ए क्या है, बी के ऊपर है। Next sentence, Suchitra will have to wait another month before she received any reply to letter. बच्चों अभी जिक्र किया था मैंने बिफोर का, अभी जिक्र किया था बिफोर का, आपको याद होगा बिफोर का भी केस जिक्र किया था कि बिफोर, बिफोर, बिफोर से पहले फ्यूचर, बिफोर से पहले फ्यूचर, तब बिफोर के बाद क्या होना चाहिए, प्रेजेंट, क्योंकि बिफोर के साथ चलता है फ्यूचर के साथ चलता है प्रेजेंट, और पास्ट के साथ चलता है पास्ट। तो यहाँ पे क्या will have है, फ्यूचर की बात चल रही है, तो बिफोर के बाद क्या होना चाहिए, प्रेजेंट। तो यहाँ पे क्या होगा, सी सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ क्या लगाते हैं, सिंगुलर वर्ब। तो यहाँ होगा रिसीव्स, क्या होगा यहाँ पे, receives.
अब ये सेंटेंस देखते हैं। He continued staring at the elephant as if he had not seen. अभी जिक्र किया था हैड नॉट, अगर आता है कहीं हैड, क्या आता है हैड, या आता है हैज, या दिखाई दे आपको कहीं have, will have, will have, shall have, shall have, shall have, इन सभी के साथ हम कौन सी फॉर्म लगाते हैं? वर्ब का थर्ड फॉर्म। और कहां पे लगाते हैं थर्ड फॉर्म हम? Will be, shall be, would be, should be, should be, इनके साथ ध्यान देना। अगर सेंटेंस एक्टिव है, अगर एक्टिव है तो आईएनजी लगा देंगे, एक्टिव है, और पैसिव है तो थर्ड फॉर्म लगा देंगे। पैसिव में क्या लगाएंगे? थर्ड फॉर्म। और एक्टिव में क्या लगाएंगे? आईएनजी। एक्टिव में क्या लगाएंगे? आईएनजी। तो यहाँ पे देखिए क्या है, as if he had, had के साथ ना नोट, तो यहाँ पे क्या होगा? थर्ड फॉर्म। यहाँ पे क्या होगा बच्चों? सीन, थर्ड फॉर्म होगा। जब भी दिखाई दे हैज, हैव, हैव, इनके बाद थर्ड फॉर्म लगता है। क्या लगता है, यूज होता है? Third form. She will be write her examination by this time. देखो बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट अभी जो बताया यूज हुआ है ना, तो will be, will be subject के साथ will be, will be, देखो ध्यान देना, सब्जेक्ट के साथ will be और शैल बी, शैल बी, इनके साथ ध्यान देना आईएनजी फॉर्म भी आ सकता है, अभी बताया था, थर्ड फॉर्म भी आ सकता है। थर्ड फॉर्म कब होगा? पैसिव स्ट्रक्चर में, पैसिव में। और आईएनजी कब होगा? एक्टिव स्ट्रक्चर में, जब सेंटेंस क्या हो, एक्टिव होगी। अब सी कैसा सब्जेक्ट है? ये तो एक्टिव सब्जेक्ट है, एक्टिव सब्जेक्ट है, तो ये क्या इसको बनाना पड़ेगा सेंटेंस को, इसको एक्टिव बनाना पड़ेगा, मतलब आईएनजी लगाना पड़ेगा। तो will be writing क्या होगा? Will be writing. B के साथ थर्ड फॉर्म भी लगता है, जैसे ही will be helped, ठीक है, यहां उसकी सहायता की गई, यहां उसकी सहायता की गई। ये सेंटेंस देखते हैं। Is Savita is joining us for lunch today, is Savita is joining us for lunch today. तो यहां पे देखना है बच्चों, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में जो आपका इंटरोगेटिव स्ट्रक्चर होता है, इंटरोगेटिव, तो इसमें is R M, is R M के साथ हम सब्जेक्ट लिखते हैं और सब्जेक्ट के साथ हम क्या लिखते हैं, वर्ब में I N G लिखते हैं। तो यहाँ पे देखना होगा हमें। अब देखें सेंटेंस इंट्रोगेटिव है, स्टार्टिंग में सबिता है, नहीं हो सकता। सब्जेक्ट में स्टार्टिंग में सबिता इंट्रोगेटिव है, नहीं हो सकता। अब यहाँ पे देखिए सबिता सिंगुलर है तो आर है, ये सेंटेंस भी रॉन्ग हुआ। ओ ओप्स एलिमिनेशन से भी गलत सेंटेंस आपका क्या सही हो गया। तो क्या होगा, इज सबिता ज्वाइनिंग अस, ये सेंटेंस ये राइट होगा। ठीक है, is Sabita joining us for lunch today, तो सेंटेंस कौन सा राइट होगा आपका, ए पोर्शन। अब देखिए टुडे का केस समझाते चलते हैं आपको। टुडे का केस, केस ऑफ टुडे पूछा गया एक दो एग्जाम में। जो टुडे है ये कभी भी प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज नहीं होता है। ये टुडे वर्ड कभी भी जो प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज नहीं होता है। I take, I take tea today, I take tea today. तो बच्चों ध्यान देना है, मैं आज चाय पीता हूं। टुडे क्या होता है, टाइम होता है ना, कैसे ड्यूरे-, ड्यूरेशन होता है ट्वेंटी फोर आवर्स का। तो क्या पूरे दिन चाय पीते हैं चौबीस घंटे में? तो यहाँ ये सेंटेंस क्या होगा, रॉन्ग होगा। तो टुडे प्रेजेंट इंडेफिनिट को छोड़कर किस किस में आ सकता है, पास्ट इंडेफिनिट में आ सकता है। पास्ट इंडेफिनिट में टुडे आ सकता है। फ्यूचर इंडेफिनिट में भी टुडे आ सकता है। फ्यूचर इंडेफिनिट में भी टुडे आ सकता है। कैसे? आई टूक टी टुडे, आज मैंने चाय पी, मतलब 24 आवर्स में ऐसा टाइम निकाला है कि जिसमें मैंने चाय पी। तो क्या है, ड्यूरेटिव टाइम होता है ये, तो सेंटेंस आपका राइट है। I will take tea, I will take tea, I will take tea, तो सेंटेंस भी क्या है, फ्यूचर है, राइट। अब ये मत सोचना आई के साथ विल, अगर आई और वी के साथ विल लग जाता है तो इसका काम क्या है, वो जरूरी हो जाता है काम कि मैंने, मैं आज चाय जरूर पीऊंगा, टुडे मैं आज चाय जरूर पीऊंगा। हिंदी में होता है ये कि मतलब जहां भी दृढ़ संकल्प प्रॉमिस की बात होती है तो आई और वी के साथ हम क्या है चेंज कर देते हैं, विल लगा देते हैं। इंग्लिश वो खुद अपना जो मीनिंग है वो डिसाइड कर लेता है खुद ही। I remember vivid the last road trip we had before the pandemic hit. अब यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट है, वर्ब है।
यहाँ देखिए ये सब्जेक्ट, ये वर्ब। अभी देखना है कि विविड क्या है, बाद में एडजेक्टिव है। तो जब भी केस आए तो हमें देख लेना है कि जो वर्ब है वो कैसी है, एक्शन वर्ब है या स्टेटिव वर्ब है। तो मैंने याद किया, I remember, मैं याद करता हूँ विविड। अब अगर एक्शन होगा ना यहाँ पे, तो अगर एक्शन होगा यहाँ पे तो क्या होगा, हमें एडवर्ब लगाना पड़ेगा विविडली। क्या होगा, विविडली एडवर्ब, क्योंकि एक्शन वर्ब के बाद हमने अभी पढ़ा है क्या लगाते हैं हम, एडवर्ब यूज करते हैं। The manager did not gone, बच्चों अभी सीखा था हमने, ठीक है, आपको याद भी होगा अभी। मैं बार-बार इसलिए रिपीट करता हूं ताकि आप, आपको क्लास देखते देखते सारे रूल्स याद हो जाएं कि जब भी did not आए, do not, does not, will not, shall not, इन सभी के साथ हम फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। और कहाँ लगाते हैं, कोई भी मॉडल जैसे विल या would, shall, should, can, could, may, might, ये सभी क्या होते हैं मॉडल। इन सभी के साथ हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं, सभी के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो did not है तो थर्ड फॉर्म यूज नहीं होगा, फर्स्ट फॉर्म यूज होगा go. When you have work out this sum you may went. देखो अभी जिक्र किया था, मे क्या है, मॉडल वर्ब है। मे क्या है, एक मॉडल वर्ब है। तो मे के साथ हमने अभी पढ़ा है कौन सी वर्ब आती है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ पे वेंट नहीं यूज होगा, क्या होगा, गो। क्या यूज होगा, गो। तो ठीक है बच्चों, thank you for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहेगा। एंड।